हेलो फ्रेंड्स, आज हम आपके लिए लेकर के आए हैं Donuts की रेसिपी, जिसे हम बहुत ही कम खर्च में, बहुत ही कम समय में बना करके तैयार करेंगे और स्वाद इतना लाजवाब आएगा कि आप समझ ही नहीं पाएंगे कि ये मार्केट वाला डोनट है या फिर घर का बना हुआ। तो इस रेसिपी को कैसे बनाते हैं चलिए देखते हैं। और फ्रेंड्स, अगर मेरी रेसिपी आपको पसंद आती है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, मेरी वीडियो को लाइक करना, शेयर करना ना भूलें। तो चलिए इस रेसिपी को कैसे बनाते हैं देखते हैं। तो इस रेसिपी को बनाने के लिए मैंने छः ब्रेड का स्लाइस लिया है। अब छः ब्रेड के स्लाइस में हम तीन Donuts बना करके तैयार करेंगे। आपको जितना बनाना हो उस हिसाब से आप ब्रेड रख सकते हैं। और मैंने लिया है मिक्स फ्रूट जैम। आपको जैम का जो फ्लेवर पसंद हो आप वो जैम ले सकते हैं। और मैंने लिया है बीस वाला डेयरी मिल्क, आप इसकी जगह पे डार्क चॉकलेट भी ले सकते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। अब हम एक ब्रेड का स्लाइस ले लेंगे और ले लेंगे एक ग्लास, थोड़ा सा चौड़े मुंह वाला ग्लास लेंगे हम, और इससे हम ब्रेड को काटेंगे ताकि ब्रेड अच्छे से गोल शेप में निकल आए। तो ये देखिए मैंने ब्रेड को काट लिया है और जो एक्स्ट्रा निकला है उसको हम हटा देंगे। अब हम ले लेंगे एक पानी का बॉटल का ढक्कन और उससे हम बीच में कट करेंगे। तो ये देखिए मैंने इसको काट लिया है। इसी तरीके से हम बाकी जो बचा हुआ ब्रेड है सबको काट लेंगे। अब हम ले लेंगे दो कटोरा, एक छोटा और एक बड़ा। तो एक दूसरे पे इस तरीके से लगा करके देखेंगे कि एक दूसरे के अंदर ना जाए, बस दूसरे कटोरे की जो पेंदी है बस वो पानी में टच हो जाए। तो अब हम इसमें डालेंगे गर्म पानी। अब इसमें हम इस कटोरे को रख के देखेंगे कि ये पानी से टच हो रहा है या नहीं। तो ये देखिए बिल्कुल ये पानी से टच हो जा रहा है। अब इसमें हम डाल देंगे चॉकलेट। चॉकलेट को हम तोड़ करके डालेंगे ताकि ये जल्दी मेल्ट हो जाए। इस तरीके से करने से चॉकलेट जो है काफ़ी जल्दी मेल्ट हो जाता है। तो मैंने छोटे छोटे टुकड़ा करके इसमें डाल दिया है और चम्मच से इसको हम चलाएंगे। तो आप देख पा रहे होंगे कि चॉकलेट हमारा मेल्ट हो रहा है। बस इसको हम साइड में रखेंगे, ये धीरे धीरे मेल्ट हो जाएगा। तो जब तक ये मेल्ट हो रहा है तब तक हम अगला प्रोसेस कर लेते हैं। तो मैंने फिर से एक बाउल लिया है और इसमें हम डालेंगे चार चम्मच मैदा।
तो मैंने चार चम्मच मैदा ले लिया है। अब इसमें हम थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए इसका हम घोल तैयार करेंगे। एक बार में ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे, नहीं तो इसमें गुठलियाँ बन जाएंगी। तो इस तरीके से थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे और इसका हम घोल तैयार कर लेंगे। तो मैंने घोल तैयार कर लिया है और आप देख पा रहे होंगे बिल्कुल इसकी थिकनेस हमें इतनी ही रखनी है, इससे ज़्यादा गाढ़ा या ज़्यादा पतला नहीं रखना है। अगर आपको घोल बनाते समय कभी इसमें गुठलियाँ आ जाए तो आप चाय की छन्नी से छान लें, गुठलियाँ ख़त्म हो जाएंगी। अब हम जो ब्रेड काट करके रखे हैं उसमें से हम एक स्लाइस ले लेंगे और इसमें हम जैम लगाएंगे। जैम को हम चारों तरफ फैलाते हुए लगाएंगे। जैम लगाते समय हम थोड़ा सा सावधानी रखेंगे, नहीं तो ब्रेड जो है टूट जाएगा। और जैम आप अपने पसंद का लगा सकते हैं, ज़्यादा या कम भी कर सकते हैं। तो मैंने जैम लगा लिया है। अब इस पे हम दूसरा ब्रेड का स्लाइस डालेंगे। अब चलिए हम दूसरा बनाते हैं। तो मैंने ब्रेड का दूसरा स्लाइस ले लिया है। अब इसमें हम जो मैंने चॉकलेट जो मेल्ट करके रखा है, आप देख पा रहे होंगे कि जो मैंने पानी में रखा था चॉकलेट वो अच्छी तरह से मेल्ट हो चुका है। अब इसमें से हम थोड़ा सा चॉकलेट ले लेंगे और चारों तरफ इसको हम फैलाते हुए लगाएंगे इस तरीके से। तो मैंने चॉकलेट को भी चारों तरफ लगा लिया है और इसके ऊपर हम दूसरा स्लाइस रखेंगे। तो आपको जो फ्लेवर पसंद हो, जैम या चॉकलेट, आप अपने पसंद का बना सकते हैं या फिर आप दोनों बना सकते हैं। मेरे बच्चों को जैम वाला ज़्यादा पसंद आता है तो मैं जैम वाला एक और बनाऊंगी। तो मैंने ब्रेड के ऊपर पूरा जैम लगा दिया है। अब इसके ऊपर हम ब्रेड का दूसरा स्लाइस रख देंगे। अब आप देख पा रहे होंगे कि मैंने तीनों डोनट्स बना करके तैयार कर लिया है। इधर तेल भी गर्म हो चुका है। अब जो हमने मैदे का घोल बना करके तैयार किया है उसमें हम ब्रेड को डीप करेंगे। डीप करते समय भी हम सावधानी रखेंगे वरना ये टूट जाएगा। फिर हम चम्मच के मदद से इसको हम गरम तेल में डाल देंगे। फ्लेम को हम मीडियम रखेंगे और थोड़ी देर के बाद इसको हम पलट लेंगे। पलटते समय भी मैं चम्मच का ही यूज़ करूंगी क्योंकि चम्मच से ये बहुत ही अच्छे से पलट जाता है। जो छानने वाला होता है उसको लगाने से क्या होता है ना, कभी-कभी जो ब्रेड है टूट जाता है, तो मैं चम्मच की मदद से ही इसको उलटती पलटती हूँ।
आपको जिससे आसानी हो आप उससे पलट लें। तो इसको उलटते पलटते हमें दोनों तरफ से सेंक लेना है। इसको हम लाइट गोल्डन होने तक फ्राई कर लेंगे। तो आप देख पा रहे होंगे इसका कलर चेंज हो चुका है। अब इसको हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। इसी तरीके से जो दो और डोनट है उसको भी हम फ्राई कर लेंगे। तो मैंने तीनों डोनट्स को फ्राई कर लिया है। अब हम मेल्ट किया हुआ चॉकलेट ले लेंगे। चॉकलेट को मैंने पानी के ऊपर ही रखा है। जो दूसरा कटोरा है उसमें गर्म पानी है। अगर गर्म पानी से इसको अलग रखेंगे तो ये तुरंत जम जाएगा। तो अभी ये अच्छी तरह से मेल्ट हो चुका है। अब इसमें हम क्या करेंगे, डोनट जो हमने बना करके तैयार किया है उसमें हम इसको डीप करेंगे इस तरीके से। इसी तरीके से हम दोनों डोनट्स को डीप कर लेंगे। तो मैंने तीनों डोनट को चॉकलेट में डीप कर लिया है। अब इसको हम डेकोरेट करेंगे स्प्रिंकल से। तो इस पे हम थोड़ा सा स्प्रिंकल डाल देंगे। जो केक में जो स्प्रिंकल डलता है वही वाला है ये। तो इससे क्या होगा, जो हमने डोनट बना करके तैयार किया है ये देखने में काफ़ी अच्छा लगेगा। तो मैंने स्प्रिंकल डाल दिया है। अब आइए आपको काट करके दिखाते हैं। तो ये देखिए, ये चॉकलेट वाला डोनट है। और आइए आपको हम जैम वाला भी काट करके दिखा देते हैं। सो फ्रेंड्स, ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। ये देखिए, ये जैम वाला डोनट है। दोनों डोनट बहुत ही टेस्टी लगता है, चॉकलेट वाला भी और जैम वाला भी। आपको जो पसंद हो आप वो बना सकते हैं या फिर आप दोनों ही बना सकते हैं। सो फ्रेंड्स, मेरी रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अगर हमारी रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना, हमारे वीडियो को लाइक करना, शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।